नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Technical Sagar यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है अभिषेक सागर और आज हम बात करने वाले हैं Red Room के बारे में कि ये Red Room क्या होता है। इसका जो संबंध है वो इंटरनेट से है, तो जाहिर सी बात है कि मुझे इस चैनल पर इसके बारे में बताना है आपको। काफ़ी मिस्टीरियस चीज़ है ये। हालांकि ये जो वीडियो है, ये जो एपिसोड है, मुझे Mysterious Nights पे बनाना चाहिए था, लेकिन ये सच्चाई है, काफ़ी हद तक ये सच है और ये कहीं ना कहीं टॉपिक टेक्नोलॉजी से और भ्रांतियों से और मिथ से जुड़ा हुआ है। इसको मैं थोड़ा क्लियरिफाई आपको कर देना चाहूँगा। यहाँ पर बताई गई बातें का बताई गई बातों का कोई मैं दावा नहीं करता कि वो सच है। मैंने भी ये बातें कहीं बातें कहीं से सुनी है और इंटरनेट से इसके बारे में इंफॉर्मेशन ली है। जैसे कि आप जानते हैं, कोई एक इंसान हर जगह जाकर रिसर्च नहीं कर सकता, वो भी कहीं सेकेंडरी डेटा लेता है और कहीं से जो डेटा रखा हुआ होता है वहाँ से वो डेटा उठाता है। I hope इतना आप समझते होंगे। तो Red Room क्या है? क्या ये एक कमरा है? नहीं, ये एक कमरा नहीं है। हालांकि जो Red Room है, ऐसी एक चीज़ डार्क वेब में भी होती है, उसके बारे में हम फिर कभी बात करेंगे। आज हम बात कर रहे हैं एक ऐसे एनिमेशन की। ये एडोब फ्लैश प्लेयर का एक ऐसा एनिमेशन है जो लोगों की मौत का कारण बना, ऐसा कहा जाता है। इंटरनेट पर, विकीपीडिया पर आर्टिकल्स हैं और sesebo slashing से भी इसका संबंध है। अब आखिरकार ये है क्या? जब जापान में लोग इंटरनेट सर्फ कर रहे थे तो उनके कंप्यूटर पर एक ऐसा फ्लैश एनिमेशन दिखाई दिया। Flash animation S V F format में होता है, शॉक वेव ऑब्जेक्ट जो होता है। अगर आपने फ्लैश प्लेयर पे काम किया है या आप यूट्यूब पर वीडियो देखते थे या आप भी देखते हो, अभी भी देख रहे हो, तो ये फ्लैश प्लेयर से ही चलती है। ऐसे ही फ्लैश प्लेयर पर चलने वाले एक वो था फ्लैश जो लाल कलर का था और उस पर जापानीज में लिखा हुआ था do you like, क्या आपको पसंद है, इतना लिखा हुआ था उस पर। तो जब लोग इंटरनेट सर्फ करते थे तो उनके कंप्यूटर पे अचानक से वो फ्लैश होने लगता था कि do you like. लोग उसे काटते थे, वो फिर दिखाई दे जाता था। उसके बाद जब बहुत बार काटते थे तो वो पूरा सेंटेंस कंप्लीट हो जाता था, do you like the red room, क्या तुम्हें लाल कलर का कमरा पसंद है। तो वहां पर काटते रहते थे। और ये बात सामने आई थी कि जिन लोगों को ये एनिमेशन नजर आता है उनकी मौत हो जाती है, वो मर जाते हैं, वो अपने ही खून से अपने कमरे को रंग देते हैं लाल कलर में और उनकी मौत हो जाती है बुरी तरह। अब sesebo slashing क्या है? दो हज़ार चार में जापान में एक ग्यारह साल की बच्ची ने एक बारह साल की बच्ची को चाकू से काट दिया, मार दिया स्कूल में। उसको सजा हुई। आपको पता है जो बालिग नहीं होता है, जो अठारह साल से नीचे होता है, उसे सुधार गृह में भेज दिया जाता है। बच्चों को अलग जगह पर रखा जाता है, उनको ज़्यादा सजा नहीं होती है। उसे रखा गया और फिर तफ्तीश हुई, चेक किया गया कि लड़की ने क्यों किया। हालांकि वो लड़की सॉरी बोल रही थी पुलिस को कि मैं मारना नहीं चाहती थी, लेकिन उसने मेरा मजाक उड़ाया, कुछ ऐसा था। फिर एक बहुत ही आश्चर्यचकित बात सामने आई कि उस लड़की की इंटरनेट हिस्ट्री पर The red room नाम का जो फ्लैश एनिमेशन है वो बुकमार्क करके रखा हुआ था। यही चीज कुछ और लोगों के साथ हुई जिन्होंने ये एनिमेशन देखा और उनकी मौत हो गई। उनका कमरे में वो मरे पाए, कटे हुए पाए बुरी तरह, और उन्होंने अपने ही खून से पहले पूरे कमरे को लाल कलर से रंग दिया, उसके बाद उनकी मौत हुई। तो काफ़ी मिस्टीरियस चीज़ है, काफ़ी रहस्यमयी चीज़ है। मुझे तो नहीं लगता है कि एक एनिमेशन किसी की जान ले सकता है। ऐसा कहा जाता है वो श्रापित एनिमेशन है या किसी एक जापानीज पुरानी कथा के साथ कोई श्राप जुड़ा हुआ है, वही श्राप लाल कमरे का इस एनिमेशन में किसी तरह आया है। देखो, मैं तो इस बात को नहीं मानता, मैं मॉडर्न चीज़ों को मानने वाला इंसान हूँ, जो चीज़ मैं देखता हूँ उसको मानता हूँ, मैंने देखी नहीं है, मैं इस बात को नहीं मानता। लेकिन ये चीज़ इंटरनेट से जुड़ी हुई है, आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। मेरी वीडियो बनाने का मकसद यही है। आपको क्या लगता है इसके बारे में? क्या सही में ऐसा कुछ होता है? क्या सही में ऐसे हुआ होगा? या वो जो लड़की जिसने मारा वो सिर्फ मानसिक तौर पर बीमार थी? ऐसा भी हो सकता है कि वो एनिमेशन हमारे दिमाग के अवचेतन पार्ट से, भाग से कुछ इस तरीके से खेलता है वो हमें आक्रामक बना देता है, ऐसा बना देता है कि हम खुद की जान ले लें या दूसरों की जान ले लें। कोई नहीं जानता ये क्या है। आप मुझे ज़रूर बताएं आपको क्या लगता है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी इसके बारे में जानकारी हो। अगर आप नए हैं और मेरे चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के साथ वो बेल आइकॉन भी प्रेस कर दें। इससे होगा ये कि जब भी मैं वीडियो डालूंगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वैसे तो इस तरह की वीडियो मैं Mysterious Nights में हर मंगलवार साढ़े आठ बजे डालता हूँ, लेकिन मेरे जो व्यूअर्स हैं उन्हें इस तरह की वीडियो ज़्यादा पसंद है, तो मैं कोशिश करता हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा इस तरीके की इंफॉर्मेटिव वीडियो और एंटरटेनिंग वीडियो और रहस्य से जुड़ी हुई वीडियो आपको देता रहूँ। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and goodbye.